रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाई पर वचन न जाई। एक बार फिर से राम राज्य का सपना हम लोग देख रहे हैं, उसकी तैयारियां भी जोरों शोरों पर शुरू है। लेकिन क्या ये यात्रा बड़ी आसान थी? नहीं थी। एक ये एक संघर्ष यात्रा थी जिसे हम सुराज्य से राम राज्य की ओर कहते हैं। ये सफर कैसा रहा, किस तरह से ये आज इस मुकाम पर हम पहुंचे हैं, इस पर चर्चा करने के लिए आज मेरे साथ स्टूडियो में है दयाशंकर तिवारी जी, जो nagpur नगरी के पूर्व महापौर। सर, बहुत स्वागत है आपका।
जय श्री राम।
जय श्री राम। दया भैया, मैं आपको दया भैया कहूँ तो मुझे लगता है कि कोई आपत्ति ना होगी आपको। <laughs> हमारा जो स्नेह है आपके प्रति।
हाँ जी, हाँ।
तो एक जो यात्रा की मैं बात कर रहा था दया भैया, 1990 में आप कार सेवा के लिए अयोध्या गए थे, उसके बाद उन्नीस सौ बानवे में भी कार सेवा हुई थी। तो उस वक्त का आपका अनुभव और अब तक की जर्नी की हमको बात करें तो हम शुरुआत करते हैं कि उस वक्त का जो पहला अनुभव आपका था वो कैसा था?
1990 में रामशिला पूजन का आयोजन किया गया था और रामशिला पूजन के माध्यम से घर घर अलख जलाने की कोशिश की गई थी।
जी। जी।
शिलाएं आई थी जिस पर श्री राम लिखा था और संकल्पना यही थी कि एक शिला के निर्माण की राशि मेरे घर से जाना चाहिए, एक व्यक्ति उतनी राशि मंदिर निर्माण के लिए दान में दे।
जी। जी।
उस समय मेरे घर के बगल में ही प्रभु श्री रामचंद्र जी का मंदिर है।
जी।
उस मंदिर को मध्य nagpur का प्रमुख स्थान बनाया गया था और उस स्थान पर शाली, सारी शिलाएं एकत्रित करके उन शिलाओं का वहाँ पूजन करके प्रत्येक मंदिर में वो शिलाएं भेजी गई थी कि बस्ती शाह उसका पूजन होना चाहिए।
जी।
और विश्व हिंदू परिषद की ओर से मुझे उस प्रखंड के प्रमुख की जवाबदारी दी गई थी।
अच्छा।
इस दृष्टि से पूरे मध्य nagpur में कंचन प्रजापति जी के साथ मिलकर के मैं कार्य कर रहा था। ऐसे भी अनेक क्षेत्र थे कि जहाँ शिला ले जाने के लिए लोग डरते थे।
जी, क्या वजह होगी वो डर की?
लोगों के मन में एक भय व्याप्त था कि हम यह जो कार्य करेंगे तो इसके कारण हमारे प्रति लोगों के मन में कोई दूसरा भाव तो पैदा नहीं हो जाएगा।
जी, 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 जी।
लेकिन हम लोग प्रमुख होने के कारण हमने उस जगह पर प्रभात फेरी निकाल करके लोगों के मन के उस भय को दूर किया।
जन जागृति करनी पड़ेगी, लोगों के मन से वो भाव जो है, वो भय जो है, वो निकालना पड़ा होगा।
हाँ, भाव हमने तो उनको पता है कि तुलसीदास जी बोल के गए कि भय बिन होए ना प्रीत, आपके मन में भय है तो आपके मन में प्रेम जल्दी उत्पन्न होगा।
<laughs> ये दोनों बिल्कुल एक ही सिक्के के दो पहलू हैं।
और रामशिला पूजन बहुत अच्छे तरीके से हम लोगों ने नियोजित किए।
जी, एक डिसिप्लिन वे में जो है वो शिला पूजन आपने करवाया।
इसी में, हाँ, इसी में उत्प्रेरक का काम लाल कृष्ण आडवाणी जी की रथ यात्रा ने किया।
जी।
जब हम इसकी तैयारी कर रहे थे, उसी समय अक्टूबर माह में nagpur में रथ यात्रा आई और उस रथ यात्रा के कारण एक वातावरण बना और उस वातावरण के कारण रामशिला पूजन के विषय को लेकर के जो भी भ्रांतियां थी लोगों के मन में, वो सारी की सारी भ्रांतियां दूर हुई।
जी। जी।
आपसे कहने में कोई हिचक नहीं कि एक बस्ती ऐसी भी थी कि जहां हमें सत्यनारायण की कथा करनी पड़ी और सत्यनारायण की कथा में सत्यनारायण जी के सामने शिला रख दी गई कि दोनों पूजन एक साथ कर लीजिए करके।
अच्छा। <laughs> एक साथ हो।
यानी ऐसे विपरीत वातावरण से उस आंदोलन को खड़ा करना पड़ा। और मैं ऐसा सौभाग्यशाली व्यक्ति रहा कि यह जो पूरा डिजाइन है रामशिला पूजन का, इस पूरे के पूरे ढांचे को तैयार किया था मोरोपंत जी पिंगड़े ने।
जी। जी। जी।
मोरोपंत जी nagpur के रहने वाले थे, रामशिला पूजन में वो nagpur में थे।
जी। जी, और उनका अपना नाम भी है।
और मोरोपंत जी ने कहा था कि जिस मंदिर में सबसे ज़्यादा स्वयंसेवक पूजन करने के लिए आएंगे उस मंदिर में मैं आऊँगा।
जी।
मेरा सौभाग्य रहा कि हमारे यहाँ यह जो गांजाखेत चौक से लेकर के गोलीबार चौक का रोड चौड़ीकरण हुआ, उसमें एक मंदिर टूट गया, गणेश जी का मंदिर था।
जी। जी, जी।
वो मंदिर में सर्वाधिक लोग आए, हलबा समाज के लोग आए, और यह वही क्षेत्र था जो शुरुआत में हिचकिचाहट के कारण सामने नहीं आ रहा था।
जी। मतलब जनजागृति का इतना अच्छा असर हुआ कि जो स्थिति थी वो एकदम अपने फेवर में आ गई और राम नाम की महिमा और क्या कहें।
हाँ, कि विपरीत विपरीत हो गई। हाँ, सबसे राम नाम की महिमा मोरोपंत जी वहाँ आए, उन्होंने वहाँ देखा, पूजन में शामिल हुए, उसके बाद वो वहाँ से गए।
<laughs> जी।
पांचजन्य ने उस मंदिर का फोटो भी छापा।
जी।
इस दृष्टि से शुरुआत हुई। इसी शुरुआत में 30 अक्टूबर को अयोध्या में कार सेवा थी।
जी।
अयोध्या की कार सेवा में जाने के लिए लोग तैयार हुए। अब समाज में दो प्रकार के लोग होते हैं, एक समय देने वाला होता है और एक पैसे देने वाला होता है।
जी सर। हम्म। जी।
तो समाज में जो लड़भइये लोग थे, जो समय दे सकते थे, लेकिन उनके पास पैसे नहीं थे।
जी।
हम लोगों ने समाज के धनाढ्य वर्ग से निवेदन किया कि अयोध्या आने जाने का जो खर्च है, कम से कम एक कार सेवक का या दो कार सेवक का आपने उठाना चाहिए, दायित्व तो आपने लेना चाहिए, कारण बगैर पैसे के जाना नहीं था, टिकट निकाल के जाना था।
जी। जी, उसका दायित्व आप ले लें। जी, बिल्कुल सही बात। जी।
और उसका नियोजन समाज के संभ्रांत परिवारों ने अपने आर्थिक योगदान के रूप में दिया और सौ जत्था, सौ लोगों का जत्था लेकर के जाने की जिम्मेदारी मुझे मिली।
जी, जी। जी।
मुझे अलग-अलग तारीख को अलग-अलग लोग गए थे। मुझे
सब पूर्व अ, बस एक सुनिश्चित और सुनियोजित और डिसिप्लिन वे में सब आपने जो है इसकी रचना
हाँ जी, सितंबर महीने से लोगों का अयोध्या जाना प्रारंभ हो गया था, कारण वहाँ जो सरकार थी वो मुलायम सिंह जी की सरकार थी और मुलायम सिंह जी ने घोषणा करके रखी थी कि अयोध्या में तो परिंदा भी पर नहीं मार सकता है।
जी, जी। जी। जी, मतलब मतलब आपको भी ये पता था पूरे पूरे देश से जाने वाले सरकार से को कि हमें विरोध तो अ, विरोध का सामना तो हमको करना ही करना है।
हाँ, मिलने होने होने। और इस विपरीत वातावरण में 24 अक्टूबर को हमें निकलना था।
जी।
23 अक्टूबर को सुबह सुबह समस्तीपुर में लालू प्रसाद यादव जी ने आडवाणी जी को अरेस्ट कर लिया।
जी।
अरेस्ट करने के बाद में पूरा वातावरण बिगड़ा।
जी, उसकी जो अ, जी बिल्कुल।
पूरे देश में उसकी प्रतिक्रियाएँ हुई। हम लोग भी, मैं उस समय युवा मोर्चा का nagpur शहर का अध्यक्ष था और न्यू इंग्लिश स्कूल में हम लोग पार्टी के रूप में, संघ परिवार के रूप में सब ज्येष्ठ जनों के साथ हम लोग बैठे।
जी, जी। जी।
ये खबर कहीं से पुलिस को लग गई और पुलिस ने न्यू इंग्लिश स्कूल में रेड मारा।
जी।
अब एक और दरवाज़ा था जो पोस्ट ऑफिस के पास में खुलता था, जिसे हम पश्चिम दिशा का दरवाज़ा कहें, उसकी जानकारी शायद पुलिस को नहीं रही होगी।
जी। जी। जी।
पुलिस ने जैसे ही रेड मारा तो हम लोग लिटरली हाथ में जूते लेकर के वहाँ से भागे और भाग करके पड़ोस में जो बस्ती है उसमें लोगों के घरों में जाकर के हम लोग छुप गए।
जी।
पुलिस को कोई व्यक्ति नहीं मिला। आपको जानकर के आश्चर्य होगा कि सत्तर साल के अस्सी साल के जो बुजुर्ग पदाधिकारी थे, जिसमें शहर के लीडिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट लो एंड बागड़ी वाले लोया जी, विठल दास जी लोया थे, मनोहर राव जी सेड्डे थे, आपा जी कुलकर्णी थे, राम प्रकाश जी आहूजा थे, ये सारे लोग हाथ में चप्पल लेकर के वहाँ से भागे, ऐसी स्थिति थी।
जी। जी, जी।
फिर पुलिस के जाने के बाद सब लोग छिटक करके भाजपा कार्यालय के पास एकत्रित हुए। जब वहाँ एकत्रित हुए तो मुझे नितिन जी ने बुलाया और नितिन जी ने बुला करके कहा कि दयाशंकर तुम अंडरग्राउंड हो जाओ।
जी। अच्छा।
मैंने कहा कुछ विशेष बात है? तो उन्होंने कहा कि देखो महाराष्ट्र सरकार ने ये रेड अलर्ट यादी जारी की है, जिसमें जिन लोगों के भाषणों से दंगे भड़क सकते हैं उसमें तुम्हारा नाम है। मैंने कहा कि भाषण तो आप भी बहुत दिए हैं।
<laughs>
तो उन्होंने बताया कि देखो ये जो यादी है इसमें चौथे नंबर पर तुम्हारा नाम है, इसलिए सबसे पहले तुमको पकड़ना है।
आगाह कर रहा हूँ। <laughs>
फिर मैं उस दिन कहीं जा कर के शरण ले लिया मैंने, लेकिन दूसरे दिन मुझे जाना,
जी, जी। ला वो लाज़मी भी था क्योंकि आपको पता था कि मुझे आने वाले समय में कितना कार्य करना है।
दूसरे दिन मुझे सौ लोगों को साथ में लेकर के आगे जाना था।
जी, जी।
उसकी तैयारी, उस समय किसी प्रकार का मोबाइल नहीं था, सबके घर में फ़ोन भी नहीं थे, इसलिए वो सुसुप्त अवस्था में सारे संपर्क सीमित थे।
जी, बिल्कुल सही बात। जी, जी। संपर्क स्रोत जो थे बहुत स सीमित थे।
इसी बीच यह हो गया कि शाम को मेरे घर से मैं जहाँ रुका था वहाँ छोटे भाई का मैसेज आया कि मेरा एक मित्र है जिसका नाम मोहम्मद अनीश है,
जी। जी।
हैदरी शॉप करके बर्डी में दुकान है, तो उसकी सगाई हुई थी और वो अपनी नई नई होने वाली दुल्हन के साथ मेरे घर आ गया।
जी। दुल्हन के साथ। अच्छा।
वो बोहरा समाज से है और उसकी, उसका ब्याह जिस बच्ची से तय हुआ था वो ईरान की रहने वाली बच्ची थी।
जी। क्या बात!
अब मेरी स्थिति ऐसी थी कि पुलिस की मुझ पर नगर नज़र है, मेरा मित्र मुझसे मिलने के लिए वहाँ आया है, ऐसे स्थिति में आया है और विषय भी देखिए कि एक तरफ़ राम जन्मभूमि आंदोलन है, दूसरी तरफ़ मेरा मुस्लिम मित्र है।
जी। <laughs> और ऐसी स्थिति में जबकि उनकी अ, जी। जी।
मैं मेरे घर के अंदर गया, घर में जाकर के उससे
मानसिक दुविधा में पड़ गए होंगे ना कुछ समय के लिए आप।
दुविधा इसलिए नहीं थी कि मित्र तो मित्र होता है, उसमें कोई धर्म, भाषा,
बिल्कुल सही बात है। नहीं, मैं धर्म की नहीं बात की कि आपको ये भी ज़िम्मेदारी थी कि कहीं आप अगर उस समय अगर पुलिस के हत्थे चढ़ जाते तो आपके आने वाले कार्यक्रमों पर उसका असर हो सकता था।
अड़चन होती थी, अड़चन होती थी। इस दृष्टि से मैं घर पहुँचा। घर पहुँचने के बाद में उसके साथ मैंने चाय पिया, उसको कहा कि तू घर में नाश्ता कर।
जी। जी।
वो मेरे परिवार में हमेशा आने जाने वाला सदस्य था। मेरे साथ उसने जूनियर कॉलेज किया था, इसलिए रोज़ घर से मेरे घर आता आता था और हम दोनों साथ में कॉलेज जाते थे।
जी।
और उस सब ज़माने में साइकिल ही हुआ करती थी, हम सब साइकिल पर घूमने वाले साथीदार थे।
जी, बिल्कुल। जी, जी।
तो इस दृष्टि से एक विपरीत वातावरण, फिर उसने अपनी पत्नी को सारी जानकारी दी और उसको बताया कि ये कल अयोध्या में राम मंदिर बनाने वाला है। <laughs> तो यानी जो चेहरे पर आश्चर्य की बात होती है वो उसके पत्नी के दिखाई दी, कारण उससे तो हमारी पहली ही मुलाकात थी।
जी। जी, जी।
फिर उसके बाद में उनसे अनुमति लेकर के मैं वहाँ से, मुझे जाना मजबूरी थी, इसलिए मैं वहाँ से निकला।
और आपके आपकी जी, बिल्कुल आपका जो मिशन था उस मिशन पे आपको जाना अनिवार्य
दूसरे दिन की हमने सब तैयारी की। सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी यह थी कि यह जानकारी मिली कि चाक घाट में उत्तर प्रदेश की सरकार जो यूपी और मध्य प्रदेश की बॉर्डर है वहाँ पर गाड़ी रोकती है
हुँ, हुँ। जी।
और गाड़ी रोकने के बाद में वो सारी गाड़ी की जानकारी लेती है,
जी, कि वो कहाँ से लोग आए हैं और इनका उद्देश्य क्या है?
कहाँ जाना है, कहाँ जाना है।
जी।
तो मुझ पर ज़िम्मेदारी यह थी कि मेरे साथ जो लोग जा रहे थे उसमें हिंदी भाषियों को भी और मराठी भाषियों को भी
हुँ, हुँ। मिश्रित किया गया था।
नाम देना था कि तुम्हारा क्या नाम है और तुम, हाँ, और तुमको किस मोहल्ले में किसके घर में जाना है, और उनका फ़ोन नंबर देना था कि अगर पुलिस ने फ़ोन करने को बोले, और उस परिवार को सूचना देना था कि आपके घर में इस नाम का व्यक्ति आ रहा है।
अच्छा। जी, जी। मतलब उनका एक नया नाम देकर उनको अच्छा। जी।
मैंने ऐसे सौ लोगों के नाम की यादी निकाल के रखी थी। उसमें कुछ महिलाएँ और पुरुष थे, तो उनको अनावश्यक रूप से रिश्ता ना होते हुए भी परिवार के पति पत्नी का रूप देना पड़ा और हम लोग किसी तरह चाक घाट तक पहुँच गए।
<laughs>
चाक,
आप जैसा-जैसा दया भैया बताते जा रहे हैं ना, मेरी उत्सुकता भी बढ़ रही है और मतलब इन सारी चीज़ों से हम सब अनभिज्ञ हैं।
जब हम चाक घाट पहुँचे तो सबके मन में बड़ा, सब अपने अपने नाम याद करने लगे और हमने सबको इंस्ट्रक्शन दिया था कि वहाँ कोई भी व्यक्ति किसी को नाम से नहीं पुकारेगा, भैया भाभी ऐसे ही पुकारेगा, कारण मूलतः हम रोज मिलने वाले उनको उनके मूल नाम से ना पुकार लें करके।
<laughs> भैया, हाँ। जी, जी, जी। कल्चर भी अपना डिफरेंट है nagpur की अगर हम बात करें और अगर हम यूपी या एमपी की तरफ जाए तो वहाँ पर बातचीत का तरीका जो लहज़ा है वो भी अलग होता है।
हाँ जी, बहुत बहुत परिवर्तन। अब हम वहाँ पहुँचे तो हो है सोई राम रची रखा, जो राम को मंजूर था वो होना था।
जी। जी, जी, जी।
बस चाक घाट में सड़क से मुश्किल से डेढ़ सौ मीटर अंदर एक डकैती पड़ गई थी रात में।
ओह!
और वहाँ डकैती पड़ने के कारण सारी पुलिस वहाँ लग गई थी और हमारी दोनों बस बगैर चेकिंग के आराम से वहाँ से बिल्कुल सेफ़ पैसे
<laughs> मतलब आपको सेफ़ पैसेज मिल गया। यही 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 राम की लीला है और क्या।
अब हमें सूचना थी कि बस स्टैंड पर कोई ना जाए, वहाँ अरेस्ट हो गए, इसलिए हम लोग त्रिवेणी संगम पर सीधे गए।
<laughs> जी।
त्रिवेणी संगम पर रवि जी जोशी nagpur के संघ के अधिकारी हैं और एक पूर्व नगर सेवक थे श्रीरंग खेड़कर जी, ये दोनों हमें वहाँ मिले।
जी। जी।
उन्होंने दारागंज में हमारी रुकने की व्यवस्था ऐसा बताई और हम गंगा जी का स्नान करके वहीं पर नाश्ता करके दारागंज में रुकने के लिए चले गए। जब हम 26 तारीख के सुबह स्नान करने के लिए गंगा जी में आए, कारण दारागंज गंगा जी के किनारे ही है और मैं जिस मोहल्ले में रहता हूँ वहाँ बहुत बड़े प्रमाण में मल्लाह लोग रहते हैं, निषाद लोग रहते हैं, जिनके सबके रिश्तेदारी उत्तर प्रदेश में है और दारागंज में बहुत बड़े प्रमाण में मल्लाह लोग रहते हैं।
जी। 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 जी।
इसलिए वहाँ जाने के बाद हमारे मोहल्ले की एक बेटी वहाँ एक परिवार में गई थी, उस परिवार में हम सब लोगों ने लगेज रखा और 25 तारीख को प्रयागराज में जो धार्मिक स्थल से उसके अलग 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 जाकर के दर्शन किए।
जी।
और 26 तारीख के सुबह जब हम स्नान करने के लिए गए तो हमें सूचना मिली कि 27 तारीख को यहाँ से एक जत्था शंकराचार्य जी के नेतृत्व में निकलेगा, तो उसके साथ में अरेस्टिंग देनी है।
जी। जी।
हमने सहजता से कहा कि हम तो मंदिर बनाने के लिए आए हैं, हम अरेस्ट नहीं होंगे करके।
अरेस्ट नहीं होंगे, बराबर है। स्वाभाविक प्रतिक्रिया थी।
उन्होंने कहा कि भाई सूचना ऐसी है कि सब लोग वहाँ जाने की व्यवस्था तो संभव नहीं है, कुछ ही लोगों की व्यवस्था है।
हुँ, हुँ।
तो हमने कहा कि हम वो कुछ लोगों में ही होंगे, कारण हम nagpur से आए मंदिर बनाने के लिए।
<laughs> जी, जी और बहुत एक त एक जो एक विश्वास और एक तमन्ना लेकर गए थे कि क्या हमको करना है।
फिर हमें सूचना मिली कि विश्व हिंदू परिषद के कुछ पदाधिकारी एक हॉस्पिटल में रुके हुए हैं, वो नर्सिंग होम था, लेकिन वहाँ पूरे विश्व हिंदू परिषद के पदाधिकारी थे।
जी। जी।
बनवारी लाल जी उस समय कांग्रेस के सांसद थे, लेकिन वो भी कार सेवा में आए थे और हम वहाँ मिलने के लिए गए।
जी। क्या बात!
मिलने के लिए गए तो बनवारी लाल जी ने और उस समय के विश्व हिंदू परिषद के विदर्भ के अध्यक्ष थे चंद्रकांत भाई ठाकर, उन्होंने कहा कि सबको कल गिरफ्तारी देनी है।
जी।
अब 27 तारीख को गिरफ्तारी देनी है, ये सूचना सार्वजनिक तौर पर हमने हमारे साथियों से कर दी, सारी टीम के लोगों को।
जी, जी, सभी अपने टीम के मेंबर्स को।
सब लोग उसी मानसिकता के साथ में गिरफ्तारी देना है करके अपना अपना लगेज लेकर के निकले। हम कुछ लोग ऐसे थे जिनके मन में अलग खिचड़ी पक रही थी।
जी।
हमने एक छोटा बैग खरीदा वहाँ से, जिसमें केवल 3 कपड़े रखे और ठंड के कपड़े रखे, सारा खाने पीने का सामान वहीं छोड़ दिया, लेकिन उस जत्थे में हम भी शामिल हुए गिरफ्तारी देने के लिए।
हुँ, हुँ। गिरफ्तारी देने के लिए जो जत्था आ जा रहा था।
बहुत बड़े प्रमाण में संख्या में लोगों ने इलाहाबाद में गिरफ्तारी दे दी प्रयागराज में। लेकिन उस दिन शंकराचार्य जी के नेतृत्व में एक जत्था अयोध्या के लिए प्रयास कर रहा, प्रयाण कर रहा था।
जी, जी।
हम लोग उस जत्थे में जुड़ गए और हम सारे के सारे लोग प्रयागराज से अयोध्या के लिए पैदल निकल गए।
<laughs>
सत्ताईस, सत्ताईस, डेढ़ सौ किलोमीटर का अंतर है।
कितना अंतर होगा सर ये? और वो अंतर आपको पैदल तय करना?
पैदल तय करना था और सड़क से नहीं करना था, छुपते छुपाते करना।
छुपते-छुपाते।
अब निकल गए हम लोग।
आप कल्पना नहीं कर सकते कि रास्ते में जितनी मिठाई की दुकान थी, नाश्ते की दुकान थी, सारी दुकानों ने अपनी दुकान लुटा दी।
जी, जी। अच्छा, जब उनको जी, जी।
जितने कार सेवक थे, इनको खिलाने के लिए इतने मशगूल थे कि पूरी की पूरी दुकान खाली कर दी खिलाने के
फिर मैं कहूँगा ये फिर भी राम जी की लीला है, राम जी का जो है बिल्कुल, बिल्कुल राम जी की आराधना है कि राम जी के भक्त है जो राम जी के नाम से ये सब कुछ करते हैं।
लिए। उसके अलावा कुछ भी संभव नहीं, उसके अलावा कुछ भी संभव नहीं। हम लोग आगे बढ़े, प्रतापगढ़ के पास फाफामऊ नाम का एक गांव है, वहाँ से गंगा नदी बहती है और करीब करीब डेढ़ किलोमीटर की लंबाई का वहाँ गंगा जी का पुल है।
जी।
ये शंकराचार्य जी के नेतृत्व में हमारा जत्था गंगा जी पर पहुंच गया। दोनों साइड से पुलिस आ गई, नीचे गंगा जी है, बीच में कार सेवक है, शंकराचार्य जी है, और इस साइड से भी पीएसी और इस साइड से भी पीएसी।
अचानक। जी। जी।
और पीएसी ने हमारी जम के धुनाई चालू करी, लिटरली लाठी चार्ज, कोई कौशन नहीं, गिरफ्तार हो जाओ अगर कुछ नहीं, सीधा मारना चालू किया।
अच्छा।
इस मारपीट में हमारे साथ दिनेश बागड़ी करके नाल साहब चौक में रहते हैं, क्रांतिकारी मगन लाल जी बागड़ी के भतीजे हैं वो।
जी, जी। जी।
वो उन्होंने कहा कि भैया अपन ऐसा करते हैं कि शंकराचार्य जी के पास चले जाते हैं, बड़े आदमी के पास रहेंगे तो लाठी कम पड़ेगी।
जी। कम पाए।
हम लोग वहाँ चले गए। वहाँ पर पुलिस का बहुत वरिष्ठ अधिकारी आया, उसकी गाड़ी वहाँ तक आई और उसने शंकराचार्य जी को रथ से उतारा, अपने गाड़ी में बैठा ला और लेके चले गए। हमारा सोचना ही था कि लाठी नहीं पड़ेगी, हमको और ज़्यादा लाठी पड़ेगी।
<laughs> उनको ले जाने के बाद में तो फिर वहाँ का माहौल।
बस बिल्कुल लाठी चढ़ी। आज भी जब घुटने दुखते हैं तो याद आता है कि भाई ये 27 अक्टूबर 1990 की लाठी है।
लेकिन दया भैया, आज जब 22 जनवरी 2024 का जो एक माहौल होने वाला, एक जो जो समारोह होने वाला, तो वो घुटने का दर्द भी आपको कहीं ना कहीं खुशियां ही देता होगा।
बिल्कुल बिल्कुल, उसको मीठा आनंद कहेंगे।
उसका मीठा आनंद है, बिल्कुल बिल्कुल।
अब इस भगदड़ में एक दुर्घटना ऐसी हुई कि अपने यहाँ मोमिनपुरा बोरियापुरा में रहने वाले राम गरीब कछुआ करके थे, वो सत्तर प्लस की एज के थे।
जी। उस वक्त
उस धक्का मुक्की में वो नीचे गिर गए।
ओह।
अब हम चार लोग उनके ऊपर अगर नहीं लेटते तो शायद उस भगदड़ में उनका प्राणांत हो जाता।
जी जी जी।
उनको जैसे तैसे गोदी में हमने उठाया और जब गोदी में हमने उठाया तो उनको अरेस्टिंग की गाड़ी तक पहुंचाने की जिम्मेदारी भी हमारी हो गई।
जी जी, क्योंकि हाँ।
इसलिए फाफामऊ की पुलिया पर हम सब लोग एक साथ अरेस्ट हो गए। लेकिन यहाँ एक बात का विशेष रूप से उल्लेख करना चाहूँगा कि हमारा एक मित्र है जो हमारे साथ था, जिसका नाम राकेश गुप्ता था।
जी।
ये राकेश गुप्ता का डेकोरेशन का व्यवसाय है, हंसापुरी में ही रहना है।
जी। जी।
और इस बच्चे को जब कार सेवा के लिए चलने के लिए कहा गया, मैं बच्चा कह रहा हूँ लेकिन उम्र में मुझसे बड़ा है, मैं बड़ा भाई भी मानता हूँ उनको, लेकिन उस समय तो सबकी उम्र बच्चे वाले ही उम्र ही थी।
जी। <laughs> बच्चे वाली थी और वो एक जोश भी उस वक्त जो था।
हाँ, एक जोश भी था। मैंने उनसे कहा कि चलना है करके, तो तैयार हो गए।
जी।
अब आदमी की भावना देखिए कि मैं राम जी की सेवा में जा रहा हूँ, कहीं मेरे प्राण को कुछ हो ना जाए और हो जाए तो मैंने कर्जे में नहीं मरना चाहिए, इसलिए उसकी जहाँ जहाँ उधारी थी सारी उधारी फिट, फिटाया उसने पहले।
जी। जी।
उसके बाद अयोध्या जाने की तैयारी की है। फिर अखबार में पढ़ते थे कि पुलिस वाले मारपीट करते हैं, कपड़े उतार देते हैं, पैसे छीन लेते हैं।
जी।
तो उसने एक मोटे सोल की चप्पल खरीदा। वो चप्पल के सोल को बीच में से चीरा लगाया, उसके अंदर पाँच हज़ार रुपये डाल करके सिलाई कराई कि इमरजेंसी में मेरे काम आना चाहिए। और जो फाफा मऊ के पुलिया पे लाठीचार्ज हुआ ना तो उसके उसी पैर की चप्पल चले गई जिसमें पाँच हज़ार रुपये रखे हुए थे।
जी।
अब उन्नीस सौ नब्बे के पाँच हज़ार रुपये आज बहुत बड़े बहुत बड़ी कीमत रखते हैं।
बहुत बड़ी उसकी की कीमत होती है।
फिर जैसे तैसे हम लोग वहाँ से प्रतापगढ़ में ही चिलबिला नाम का एक पॉलिटेक्निक कॉलेज है, उसको टेम्परेरी जेल बना करके हमको वहाँ पर अरेस्ट किया गया था।
जी। वहाँ पे रखा।
अब रात भर तो हम वहाँ रह गए। सुबह तीन ट्रक केले आए जो वहाँ के रहने वालों ने हमारे खाने के लिए भेजे थे।
जी, जी।
इसी बीच में जिस दरवाजे से केले आए हमको साइड की एक दीवार में छेद दिखा।
<laughs>
हमने कहा कि यहाँ से बाहर निकलने का ही रास्ता हो सकता है।
जी, जी।
जितनी देर में तीन ट्रक केले खाली होते, हम लोगों ने उस दीवार के छेद को बड़ा किया और चौदह लोग हम लोग वहाँ से अपना सामान लेकर के भाग गए।
भाग ले। क्या बात है!
जैसे तैसे
मैं मुझे ये किसी ना एक ऐसे लग रहा है कि आप जो मुझे बता रहे हैं, एक ऐसी कहानी बता रहे हैं कि किसी जो एक हम फ़िल्मी कहानी तो नहीं कहूँगा मैं, लेकिन बहुत ही रोचक घटना ज़रूर जो उसकी सत्य घटना है।
तो जीवन का बड़ा रोचक प्रसंग था और ईश्वर कहाँ से वो शक्ति देता था हमें समझ में नहीं है अब वहाँ से निकल गए, हमने रोड क्रॉस किया, रोड क्रॉस करके खेत के अंदर चले गए कि किसी प्रकार से पुलिस की पकड़ में नहीं आना चाहिए।
जी। जी, जी, जी।
एक ढाबा दिखा।
जी।
अब रात से भोजन नहीं हुआ था।
जी।
उस ढाबे वाले को हमने कहा कि भाई खाना खाना है। उसने कहा कुछ नहीं है खाना। बोला क्यों कुछ नहीं है? तो बोले मुलायम सिंह ने सब ट्रक बंद कर दिया है तो सब्ज़ी आना बंद हो गई है।
जी।
हमने कहा कि भाई कुछ नहीं है तो आलू प्याज की सब्ज़ी बना दे। आलू भी नहीं आ रहा है, प्याज भी नहीं आ रहा है, मतलब फिर क्या है? तो बोले केवल दाल है। तो उसको हमने बताया कि एक काम करो, हमको रोटी दे दो और दाल को तड़का लगा करके दे दो। तो तड़के के लिए लहसुन भी नहीं है, बोले राई जीरा का तड़का देंगे हम फिर। हमने उनसे हाँ कह दिया। अब कल्पना कीजिए कि दो रोटी खाने वाले ने भी उस दिन पाँच और सात रोटी खाया। उतने दिन की भूख लगी, उतने दिन की भूख।
जी, बिल्कुल हम समझ सकते हैं कि वो एक इतनी यातनाएँ, पुलिस की मार, उसके ब बाद उस अ, किसी ऐसी जगह पे आपने रात गुज़ारी, तो भूख प्यास से क्या ब ब बदहाली हुई होगी आप लोगों की वो तो
अब वहाँ जितनी देर भोजन बना रहा था उतनी देर में वहीं बोरवेल में हमने स्नान किया।
जी।
चौदह लोगों ने वहीं भोजन किया। अच्छा आपको विशेष रूप से बता दूँ, चौदह लोगों में अभी जो प्रो वाइस चांसलर है ना संजय दुधे जी, वो भी हमारे साथ थे।
जी। जी, जी।
उस समय हंसापुरी में ही रहना था उनका, वो भी हमारे साथ थे।
जी, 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 जी।
अब यहाँ से उसी से हमने रास्ता पूछा, अयोध्या जाने वाला रास्ता कहाँ है? तो उसने जिस दिशा में बताया हम चले गए। हमारी स्थिति ऐसी थी कि हमें तो अयोध्या का रास्ता पता नहीं था, सड़क से जाना नहीं था, खेतों से, पगडंडी से, जंगल से हमें जाना था।
पता नहीं था। जो ब जी। बिल्कुल।
और उस प्रकार से हम लोग रास्ता पूछते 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 पूछते।
और आज की तरह गूगल मैप भी नहीं था।
और मज़ेदार चीज़ ऐसी है कि जिससे रास्ता पूछो ना कहाँ है, गाँव कितने दूर है, बस दो कोस।
<laughs>
अब उसके दो कोस कितने बड़े होते थे कि चलते चलते हमारे दो घंटे हो जाए तो हमारे समझ में नहीं आता था कि दो कोस होता क्या है।
जी, जी।
इस बीच में जितनी भी नदी आई, नाले आए, ये सारे के सारे बगैर नाव के हमें पार करने पड़े।
तैर कर।
बस एक दूसरे का हाथ पकड़ लेते थे और संखली तैरना नहीं आता, इसलिए संखली बना करके हम लोग पार करते थे।
हाथ पकड़ कर, जी। उसमें कई ऐसे भी लोग होंगे जिनको तैरना भी नहीं आता होगा।
और लिटरेरी स्थिति ऐसी रहती थी कि सारे के सारे आंतरवस्त्र गीले हो जाते थे इनर वियर।
जी, जी, जी।
तो एक अड़प की जगह में रुकते थे, अपने आंतरवस्त्र निकालते थे, ऊपर गीले कपड़ा पहन लेते थे और उसको अपने सर के ऊपर सूखने के लिए डाल देते थे और फिर पैदल चलने लगते थे।
<laughs>
इस अवस्था में हम लोगों ने पूरा का पूरा सफ़र किया, लेकिन कहीं पर भी भोजन की कमी नहीं हुई।
जी।
गांव-गांव के लोगों ने कारसेवकों के लिए भोजन की व्यवस्था की थी, नाश्ते की व्यवस्था की थी।
ये भी अपने आप में बहुत बड़ी बात। जी, जी।
आपने किसी गांव में पीने के लिए पानी मंगा तो आपको केवल पानी नहीं देते थे, कारण उत्तर प्रदेश की प्रथा है, वहाँ कहा जाता है कि छूछा पानी नहीं देना करके, यानी केवल पानी नहीं देना।
जी। जी।
तो कुछ ना कुछ गुड़ देते थे, चबेना के रूप में चना और मुरमुरा देते थे, और वो खाने के बाद ही वो आगे बढ़ने देते थे।
जी, उसके साथ में गुड़ वगैरह देने की प्रथा है वहाँ पर। जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल। आपको आगे बढ़ाने बढ़ने देते हैं।
अंतिम पड़ाव में ऐसा समझिए, हम जिस नदी को हमने नाव से पार किया वो गोमती नदी थी, कारण गोमती को आद्य गंगा कहा जाता है, वो गंगा जी के पहले से है और बहुत गहरी और विशाल,
अच्छा। जी। जी। गहरी भी है और थोड़ी-सी जो है अ, मतलब थोड़ी-सी खतरनाक भी है।
बहाव भी बहुत तेज है, बहाव भी बहुत तेज है उसका।
जी, बहुत उसका उतार जो उस जगह पे बड़ा या बहुत ज़्यादा है।
हाँ, फिर हम लोग नाव से गोमती जी पार की, तो नाव की व्यवस्था भी गांव वालों ने किया था, निःशुल्क गोमती पार की।
जी।
तो जैसे गोमती पार करके हम लोग उतरे तो उस गांव का जो सरपंच था वो पाँच दस हजार पोस्ट कार्ड लेकर के बैठा हुआ था।
जी। अच्छा।
सबके हाथ में एक पोस्ट कार्ड देता था, कहता था अपना पता लिख दो, अपनी खबर लिख दो, हम पोस्ट में डाल देंगे।
वाह! इससे ज़्यादा सहयोग आपको और क्या मिलेगा?
आप कल्पना कीजिए कि ये चीज दिमाग में आना कि जो यहाँ आया है वो सुरक्षित है, ये खबर उसके घर तक जाना है, ये उसके मस्तिष्क में आना, उसके लिए उसने स्वयं के खर्चे से नियोजन करना और नियोजन करके व्यवस्था करना है, देख करके हम लोग आह्लादित हो गए।
कि ये ये तो जी, जी। हाँ, हाँ। ये उसके घर तक पहुँचे उसके लिए भी जी। ये
जब गोमती हमने पार किए तो रात का समय था, ये उनतीस तारीख की रात थी और रात्रि विश्रांति उसी जगह की हमने।
जी। जी।
वहाँ से जब आगे निकले तो पटकौली नाम का एक गांव आया।
एक बात की दया भाई मैं आपको बिल्कुल दाद दूँगा कि आपकी याददाश्त तो इतनी ज़्यादा कि आपको एक-एक गाँव का नाम मतलब कितना आप दिल से उन जगहों से जुड़ गए थे इस यात्रा में।
इतने स्वर्णिम स्मरण है ये कि शायद भगवान प्रेत योनि में भी भूत बनाएगा तो मैं वहां बताते रहूंगा करके।
जी, जी। नहीं, मैं बिल्कुल मैं बिल आपकी इस बात से सहमत हूँ लेकिन अ, प्रेत में आप मैं तो ऐसे कहता हूँ ऐसी आत्मा को ऐसे तो पुण्यात्मा हो गई है।
जब हम लोग वहां आगे पटकौली गांव में गए, एक विचित्र दृश्य देखने के लिए मिला।
जी। जी।
पटकौली गांव का नाम इसलिए था कि सारी पाठक लोगों की बस्ती थी।
अब उत्तर प्रदेश बदनाम है जाति प्रथा के लिए और विशेष रूप से ब्राह्मण बहुत ज़्यादा बदनाम है वहाँ।
जी, जी, बिल्कुल। जी।
लेकिन उस पटखौली गाँव में जब हम गए तो ये जितने भी कार सेवक थे उनके लिए सब हनुमान जी थे।
<laughs>
और पटखौली गाँव के लोगों ने पैर की मालिश करने से लेकर के गर्म पानी से पैर सेकने तक सबकी व्यवस्था की।
अद्भुत, अद्भुत।
और ये सारी व्यवस्थाओं में घर की महिलाएँ सक्रिय थी। जहाँ हम कहते हैं कि उत्तर प्रदेश में पर्दा प्रथा इतना ज़्यादा है कि महिलाओं को किसी प्रकार से स्वतंत्रता का अधिकार नहीं।
जी, बिल्कुल है। जी, जी। जी, जी।
अब आप कल्पना कीजिए कि उस उत्तर प्रदेश को जिसको हम दकियानुसी कहते हैं, वहाँ पर पुरुष के पैर की मालिश करना और सिकाई करना,
जी। ये मतलब स हमारे सोच के बाहर है।
ये हम जिस संकीर्ण मानसिकता के साथ में उत्तर प्रदेश को परिभाषित करते हैं उसके ठीक विपरीत था, ठीक विपरीत है।
कहीं न कहीं मैं तो समझ रहा हूँ कि इस चर्चा के माध्यम से आप उत्तर प्रदेश के उन गाँवों का जो कि एक दूर-दराज में है, वहाँ की इस प्रथा को आप बहुत बेहतर तरीके से अपना अनुभव बता रहे हैं और ये मुझे मुझे लगता है कि सभी के लिए सीखने योग्य बात है।
और ये सारे वातावरण के बाद आप कल्पना कीजिए कि जहाँ आपका घर नहीं है वहाँ आपके पैर की मालिश हो रही है, जहाँ आपका घर नहीं है वहाँ गर्म पानी में नमक डाल करके आपका पैर सेका जा रहा है।
जी। जी, यहाँ पर आप सोचते हैं कि सिर्फ़ यातना ही यातना ही मिलेगी, वहाँ पर उन यातनाओं के ऊपर में इतना इतनी जब दवा और इतना जो सेवा भाव आपको मिले तो वो तो अभिभूत मतलब
तो इतनी सेवा, इतनी सेवा, इतनी सेवा अद्भुत था। और यानी जो सारी थकान रहती थी वो उस वातावरण में सारी की सारी थकान समाप्त हो जाती थी।
जी, जी। मैं मैं तो कहता हूँ कि शारीरिक थकान के साथ में मानसिक थकान भी इस अनुभव से उतर जाएगी।
वो तीस तारीख की सुबह थी।
जी।
उत्तर प्रदेश में कार्तिक एकादशी के दिन गंगा पेरा, गन्ना पेरा जाता है, यानी गन्ने की पेराई उस दिन शुरू होती है।
जी। फिर आई हो। जी।
अब वो उसी दिन था। हम जिस रास्ते से जाएं उस रास्ते में बड़े बड़े कढ़ाई में गन्ने का रस, और हमें गन्ने का रस केवल गन्ने का रस नहीं दिया जाता था, एक बड़ा सा ग्लास करीब करीब आधा लीटर का, हाँ, का, कासे कासे के ग्लास, उसमें आधा गिलास दूध और आधा गिलास गन्ने का रस, इस प्रकार से पीने के लिए सबको दिया जाए।
जी, जी, बहुत बड़े-बड़े ग्लास होते हैं, शायद पीतल के ग्लास होते हैं वो, काँसे का ग्लास होता है वो। जी, सही कहा। वो एक तरह की दवाई ही आप समझ लीजिए अपने शरीर के लिए हो जाती
हाँ, और वो उन्होंने पीने के लिए दिया। सब लोगों ने बड़े आराम से पिया। आराम से पीने के बाद हम लोग और आगे बढ़े। असल में तीस तारीख को ही कार सेवा की शुरुआत थी।
जी।
हम लोग अयोध्या के पास थे लेकिन अयोध्या नहीं पहुंचे थे।
जी।
उतने में जिस गांव में हम थे उस गांव में दौड़ते दौड़ते एक व्यक्ति आया कि भैया साइकिल से दो लोग आए हैं, वो बता रहे हैं कि मंदिर में कार सेवा हो गई।
जी।
जितनी हमारी भीड़ थी सब जोर से चिल्लाने लगी जय श्री राम, सबके मन में उल्लास।
जय श्री राम।
अब हुआ ऐसा कि अशोक जी सिंघल के नेतृत्व में कार सेवकों का एक जत्था निकला।
जी।
वहाँ करीब करीब डेढ़ लाख कार सेवक अयोध्या जी पहुँच गए थे और अशोक जी ने तय समय पर अपना जत्था निकाला, उस पर लाठीचार्ज हुआ।
जी।
अशोक जी के सर पर मार लगा, सर फूट गया, उनको उठा करके पुलिस कस्टडी में लेकर के गई और कस्टडी में ले जाने के बाद जितने साधु संत थे उनको एक बस में बैठा दिया।
जी, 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 जी। वो घटना भी जी।
उसी बस में बैठने के बाद एक साधु जिसका नाम रामदास था, उस व्यक्ति ने ड्राइवर को नीचे उतार दिया और गाड़ी लेकर के सीधा अयोध्या जन्म पर पहुँच गया।
जी। जी। अरे वाह!
वहाँ जो लोहे के बैरिकेड्स लगे हुए थे, उन बैरिकेड्स को तोड़ दिया उसने और वहाँ ले जाकर के साधु संतों ने उस परिसर में जाकर के भगवा ध्वज लहराने का प्रयास किया और दो नौजवान गुंबद पर चढ़ गए और उन्होंने गुंबद पर चढ़ करके भगवा ध्वज लहराया।
जी। जी।
और ये दोनों नौजवान, जिन्हें हम शरद कोठारी और राम कोठारी के नाम से जानते हैं, यह है इतिहास रचा है।
राम कोठारी जी, इतिहास रचा है उन्होंने।
यह घटना होने के बाद ये गिरफ्तारी हो गई, पुलिस ने इन साधुओं को फिर से पकड़ करके वापस ले आया।
जी, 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 जी।
ये जैसे ही यह जानकारी मुलायम सिंह जी तक पहुँची तो तब तक लाठीचार्ज और अश्रु गैस के ही आदेश थे।
जी।
मुलायम सिंह जी ने गोली चलाने के आदेश दे दिए।
जी।
अब कल्पना कीजिए कि अयोध्या की पुलिया के ऊपर में सरयू नदी पर लोग कार सेवक हैं और दोनों साइड से पुलिस लाठियों से पीट रही है, गोली चला रही है।
जी। जी।
सरयू का रक्त लाल हो गया।
जी।
वो क्षण हमने नहीं देखा, लेकिन अयोध्या पहुँचने के बाद उनके साक्षात जो जिनके आँखों के सामने घटना हुई, उनसे जब वो दृश्य सुना तो भाव विह्वल हो गए।
जी। जी, जी। हमने भी वहाँ के लोगों के अनुभव जो है
कल्पना नहीं कर सकते थे कि इस प्रकार का, इस प्रकार का वातावरण होगा। जैसे तैसे हम लोग वहाँ से और थोड़ा सा आगे बढ़े। आगे बढ़े तो वह सब दोपहर का समय आ गया था। प्यास लगी एक गाँव में, फिर पानी पीने के लिए रुके।
जी।
तो एक बुज़ुर्ग थे जो खेती में बैठे हुए थे, उनसे कहा, चाचा पानी मिलेगा? उन्होंने बैठाला। मैंने आपको बताया कि वो केवल पानी नहीं पिलाते हैं।
जी, जी।
उन्होंने जो उनका नौकर खेत में काम कर रहा था, उसको आवाज़ दिया। वो नौकर झोपड़े में गया, झोपड़े से मुरमुरा फुटाना गुड़ लेकर के आया और हमको पीने के लिए पानी लेकर के आया।
जी। जी।
उन्होंने हमसे पूछा कि आप मूली खाओगे क्या कर? तो हमने कहा, ठीक है, खा लेंगे मूली करके। उसने मूली निकाल के दिया तो बड़ी मुश्किल से इतनी छोटी छोटी सी मूली थी।
जी, जी, जी। ताज़ी एकदम।
हमने पूछा, दादा, ये छोटी सी मूली है? तो उन्होंने बताया कि हम इसको हिमाचल की या कश्मीरी मूली के रूप में यहाँ लगाते हैं, ये खाने में तीखी होती है करके और लोग पसंद करते हैं करके।
जी। जी, जी।
फिर उस मूली के साथ हमने चना और मुरमुरा खाया और इतनी तीखी थी कि बाद में गुड़ खाना ही पड़ा। और गुड़ खाने के बाद जल पिया। और सहजता से कोई व्यक्ति इतने स्नेह से बात कर रहा है तो उससे बात करने की इच्छा जागृत हुई और हमने उससे पूछा कि दद्दा यहाँ मुलायम सिंह अयोध्या में गोली चला रहा है,
बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ, हुँ।
हमें ऐसी घटना मिली है, यहाँ के लोग उसके बारे में क्या विचार करते हैं करके। तो बड़ा विचित्र सा उसने उत्तर दिया। वो उत्तर देने के बाद हम लोग भी अचंभित रह गए कि भाई अगर इस प्रकार के विचार लोगों के मन में तो मुलायम सिंह जी गद्दी पर कैसे हैं करके।
जी।
वो अस्सी साल के ऊपर की आयु का बुज़ुर्ग था।
जी।
उसने कहा कि भैया, ये मुलायम सिंह केकर औलाद है हमें मालूम नहीं। नहीं, मुलायम सिंह किसकी औलाद है हमको मालूम नहीं।
<laughs> किसकी औलाद है ये पता
हमने कहा, दादा ऐसा क्यों कह रहे हो? तो उसने बड़ा सुंदर विश्लेषण किया कि मुलायम शब्द उर्दू से आया है।
जी।
इसका मतलब है कि उसका एक पिता मुस्लिम समाज से है।
जी।
सिंह सब राज, राजपूत से आया है, इसका मतलब उसका एक पिता जो है वो राजपूत है और यादव सरनेम लगा है, इसलिए ये तीन बाप की औलाद है, इसलिए गंदे काम कर रहा है करके इस प्रकार से उन्होंने विश्लेषण किया।
जी। <laughs>
हमने साहब दद्दा आप बहुत गुस्सा दिख रहे हो, मुख्यमंत्री के बारे में ऐसा कहते हैं क्या?
जी।
लिटरली मैं इसके बोल नहीं सकता हूँ, लिटरली उसने गाली दिया, गाली दे करके कहा कि हमने जो कहा है तो बहुत छोटा है करके, अगर हमारे सामने आए तो हम जूता उतार के मारेंगे करके।
जी। जी।
हम उनकी भावना को समझे, हमें लगा कि यहाँ ज़्यादा देर रुकना ठीक नहीं है और हम सब लोग वहाँ से आगे निकल गए।
जी, जी।
और तीस तारीख की शाम को चार बजे हम लोग अयोध्या जी पहुँच गए। अयोध्या जी के दर्शन नगर का जो प्रवेश द्वार है वहाँ से हमने अयोध्या जी में प्रवेश किया। वहाँ जाने के बाद में संघ के अतुल जी पिंगड़े थे, अतुल जी पिंगड़े के साथ में हम लोगों ने मुलाकात की और वहाँ एक चारों धाम भवन करके स्थान है, उस स्थान पे हमारी रुकने की व्यवस्था थी nagpur की, हम लोग वहाँ जा कर के रुक गए।
जी।
अयोध्या का वातावरण उल्लासपूर्ण वातावरण था, कारण सुबह कार सेवा के रूप में गुम्बद पर ध्वज फहरा गया था, इसलिए बहुत ज़्यादा, बहुत बहुत ज़्यादा जोश था।
जो अ, मिशन जो था वो सक्सेस हो गया था उसमें।
लेकिन तीस तारीख हमारी गुजर गई, इकतीस तारीख गुजर गई।
जी।
एक तारीख के दिन अजीब सी हलचलें प्रारंभ हुई। पूरे अयोध्या में जगह जगह लंगर लगे हुए थे, लोगों को खाना खाने की व्यवस्था थी, किसी प्रकार की कोई अड़चन नहीं थी। मेरे साथ सौभाग्य गया था कि मेरे पड़ोस के एक पंचम मानमोड़े नाम है, वो सेवेंटी प्लस थे वो, लेकिन हमारे साथ पूरा रास्ता भर पैदल गए थे।
जी, nagpur के।
वो भोजन की व्यवस्था में जहाँ बैठा हुआ था वहाँ ला करके कर देता था, इसलिए मुझे ज़्यादा लंगर में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी।
ज़रूरत नहीं पड़ी।
और मेरा और उनका मामा भांजे का रिश्ता था, कारण उसके उनकी उनकी जो माँ थी वो दही बेचने का काम करती थी और मेरे घर दही वो लेकर के आती थी।
<laughs> तो विशेष ख्याल रखा करते थे आप। जी। जी, जी। <laughs> जी।
पिताजी उसको बहन मानते थे, इस दृष्टि से मामा भांजे वाला रिश्ता था हमारा और विशेष स्नेह भी रहा।
आप जी, जी, जी। और विशेष स्नेह भी रहा होगा।
और जैसे तैसे हम लोग तीन दिन अयोध्या में कैसे किस उल्लास वातावरण में गुजरे पता नहीं चला, लेकिन मन में ये भाव थे कि कार सेवा करने आए हैं, हम लोग केवल भोजन करने के लिए तो नहीं आए हैं।
जी। जी, जी, जी।
एक तारीख को
लेकिन एक बात ये भी तो है ना ब- दया भाई के भूखे पेट भजन ना हो गोपाला।
हाँ, एक तारीख को शाम के समय एक सभा हुई, जहाँ हम मंदिर में रुके थे उसके सामने ही बहुत बड़ा प्रांगण था, वहाँ सभा हुई।
जी।
उस सभा में एकाएक उमा भारती जी प्रकट हो गई। अब मैं प्रकट हो गई इसलिए कह रहा हूँ कि उन सारे के सारे नेताओं के प्रवेश पर प्रतिबंध था, उमा भारती जी भूमिगत थी।
जी। जी, जी, जी।
अब आप कल्पना कीजिए कि उमा भारती जी वहां पर सर मुंडा करके जीन्स और टी शर्ट पहन करके उमा भारती जी वहां पहुंची।
जी, जी।
एक साध्वी महिला वेश बदल करके वहां तक पहुंचती है और वहां पहुंचने के बाद में उमा भारती जी का, आचार्य धर्मेंद्र जी का, इन सबका भाषण हुआ और सबने यह निर्णय लिया कि तीस तारीख को जो गोलीबारी में निहत्थे कारसेवकों को मारा गया उसके निषेध में फिर से मंदिर की तरफ हम लोग प्रयाण करेंगे और प्रयाण करने के लिए दो नवंबर की कार सेवा फिर से निश्चित की गई।
<laughs> जी। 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 जी।
अलग अलग तीन जगह से जत्थे निकलना तय हुआ। एक जगह अशोक जी सिंघल के नेतृत्व में था, उमा भारती जी के नेतृत्व में था। हम सब लोग उमा भारती जी के नेतृत्व में हम लोग निकले। एक बात का विशेष रूप से उल्लेख करना चाहूँगा, जितने उत्तर प्रदेश के लोग थे ना, उनके मन में बड़ी विशाल भावना थी कि बाड़ा साहब ठाकरे के शिवसैनिक आएँगे और मंदिर बना के जाएँगे।
जी। जी।
लेकिन हमको हमारे आजू बाजू कोई भी शिवसैनिक फटकता हुआ दिखाई नहीं देता। लेकिन उत्तर प्रदेश के मन में था कि बाड़ा साहब ठाकरे के शिवसैनिक आएँगे, बाड़ा साहब ठाकरे के शिवसैनिक आएँगे। अब उस पूरे जत्थे में शिवसेना नाम का कोई व्यक्ति दिखाई नहीं देता था। हो गए भी तो जत्थे में नहीं हो गए, इसलिए नामजद नहीं किए जा सकते।
जी जी।
लेकिन वातावरण ऐसा था कि या तो विश्व हिंदू परिषद या तो संघ का स्वयंसेवक या आम हिंदू नागरिक जिसको न संघ से विश्व हिंदू परिषद से केवल राम से लेना देना हो, ऐसे लोगों की बड़ी संख्या थी।
जी।
अपने यहाँ एक व्यक्ति एकनाथ राव जी जोग के कार्यकर्ता थे, किले में रहते थे मुस्लिम समाज के, वो भी वहाँ पर उस कार सेवा में आए थे।
जी।
मैंने उनका इंटरव्यू वहाँ दैनिक आज नाम के अखबार निकलता है, उसमें इंटरव्यू छपवाया, उनका इंटरव्यू पेपर में छपा।
जी।
और इस दृष्टि से दो तारीख की सुबह हम लोगों ने निकलना तय किया। अब कल्पना कीजिए कि जब हम निकलने के लिए जाने लगे तो सब जगह चूना घुला हुआ लोगों को दिया गया और कहा गया कि इसको अपने आँख के चारों तरफ़ लगा लो।
जी।
अब हमको लगा है सो, सोच में सोचने में ऐसा है कि फ़ोटो निकालते समय चेहरा बरोबर नहीं आना चाहिए इसलिए चूना लगाने के लिए बोल रहे हैं करके।
हाँ, हाँ।
सबने अपने आँखों में चूना लगा लिया। चूना लगा करके हम लोग जत्थे में शामिल हो गए। वो जत्था हनुमानगढ़ी के पास में कोतवाली नाम की जगह है वहाँ तक गया। और जैसे ही हनुमानगढ़ी के जाने वाले रास्ते की दिशा में वो जत्था मुड़ने लगा पुलिस ने बर्बरता से लाठीचार्ज शुरू कर दिया। उमा भारती जी गिरफ्तारी देने के लिए तैयार नहीं थी।
जी।
उन पर बहुत बर्बरता के साथ में लाठीचार्ज हुआ और उस बर्बरता की हद ऐसी थी कि उनके कपड़े तक फाड़ डाले गए और उस अवस्था में उमा भारती जी को हाथ पैर पकड़ करके गाड़ी में डाल करके पुलिस अरेस्ट करके ले गई लहूलुहान स्थिति में।
ओ।
पीछे लाठीचार्ज हो रहा था। हम सारे के सारे सारे के सारे लोग वहाँ थे।
आप सबके ऊपर में।
उस लाठीचार्ज के हम लोग चश्मदीद गवाह हैं। अश्रु गैस अंधाधुंध छोड़े जा रहे थे। अब एक अश्रु गैस का गोला आकर के हमारे सामने गिरा। अब कल्पना कीजिए कि सामने गोला गिरा है तो आँखों की स्थिति क्या होगी।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब आँख धोने के लिए पानी नहीं था, वहाँ से नाली बह रही थी।
जी। जी।
अयोध्या जी में उस समय ओपन नाली ही हुआ करती थी, ओपन ड्रेनेज, कारण मैक्सिमम यूपी में स्थिति वैसी स्थिति थी।
जी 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 उतना विकास नहीं हुआ था उसमें।
हम उस नाली के पास चले गए कि इसी पानी को आँख में मारेंगे करके। जैसे ही हम नाली के पास दोनों बैठे, मैं था, मेरे साथ दिनेश बागड़े जी थे, तो जिस घर के सामने बैठे थे उस घर का दरवाज़ा खुला, अंदर से पानी का गगरा आ गया।
जी जी। <laughs>
हमने उस पानी के गगरे से अपनी आँख साफ करी। उसने फिर से कटोरी में चूना दे दिया। हमने पूछा ये किस लिए? तो उसने बताया कि चूना आँख के पास लगा रहे तो क्लोरीन चूना एब्जॉर्ब कर लेता है, इसलिए आँखों पर असर कम होता है।
आपको पसंद है।
अर्थात इस हद तक वहाँ तैयारी थी कि भाई हाँ पूर्व तैयारी हाँ पूर्व तैयारी और घर घर में ये तैयारी थी, कारण किसी को पता है किसके घर के सामने आँख आँख धोने के लिए आ जाएगा करके।
जी, जी। मतलब उनको पूर्व तैयारी जो है वहाँ के लोगों ने पहले से करके रखी। जी, जी। जी।
हम आँख पे पानी मार के हाथ धो रहे थे, इतनी देर में पता चला गोली चलना शुरू हो गया है करके।
ओह!
और एक सनसनाती हुई गोली दिनेश बागड़े जी के जांघ में आकर के लगी।
अरे बाप
हम लोग घबरा गए, दिनेश बागड़े जी को हमने देखा, लेकिन खून नहीं निकल रहा था। अब गोली लगी और खून नहीं निकल रहा हमारे लिए अजीब विषय था, लेकिन जलन बहुत ज़्यादा हो रही थी।
अजीब अ, बिल्कुल, बिल्कुल। जी, कि कहीं गोली फँस ना गई हो।
फिर पता चला कि भाई ये जो है ये रबर बुलेट का उपयोग, फिर जैसे तैसे वो लाठी वाले हमारे पास तक आ गए। अब मुझसे पानी पिए बगैर नहीं रहा जाता है, इसलिए मैं मेरे साथ वाटर बैग लेकर के गया था।
जी।
और मैंने आपको राकेश गुप्ता का उल्लेख किया जिसकी चप्पल चले गई थी, तो राकेश गुप्ता वो वाटर बैग अपने साथ में लटका करके था।
जी। जी, जी।
अब इस भगदड़ में एक कार सेवक का हाथ वाटर बैग के बेल्ट में फंस गया और पुलिस लाठी मार रही है। अब उसको डर था कि वाटर बैग अगर मेरे हाथ से छूट गया तो ये पानी पीने के लिए मुझे चिल्लाएगा, इसलिए वो लाठी खा रहा था लेकिन वाटर बैग नहीं छोड़ रहा था।
वाटर बैग नहीं छोड़ रहा था।
और उस विपरीत अवस्था में वो जंग लड़के वाटर बैग लेकर के आया और हमें एक घर दिखा, घर का दरवाजा शुरू था, हम लोग घर के अंदर घुस गए। अब सीढ़ियाँ नागमोड़ी नहीं होती है वहाँ, ऐसी खड़ी सीढ़ियाँ होती है, पहले मंजिल की सीढ़ी, फिर दूसरे मंजिल की सीढ़ी, फिर तीसरे मंजिल की सीढ़ी।
बिल्कुल, बिल्कुल, सीधी थी।
हम तीसरे ऐसे गए।
और घर ऐसे ही होते हैं वहाँ पर।
अब तीसरे मंजिल तक हम दौड़ते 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 पहुँच गए। अब ऊपर पहुँच तो हम गए, लेकिन पीछे से पुलिस के जवान भी दौड़ के आ रहे थे, इसलिए हमने दरवाज़ा लगा लिया। अब दरवाज़ा लगा लिया तो एक देवेंद्र गंगोत्री नाम के हमारे कार सेवक थे, वो अकेला बेचारा पीछे छूट गया। अब पीछे छूटने के बाद उसकी अवस्था ऐसी थी कि उस तीसरी मंजिल की सीढ़ी से पुलिस ने उसको नीचे ढकेल दिया। वो सौ सवा सौ सीढ़ी गुलांडी खाते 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 नीचे आया और नीचे आने के बाद उसको लाठियों से पुलिस वालों ने मारा।
ओह हो!
अब तीसरी मंजिल से हम नीचे कैसे उतरे, ऐसे सारे लोगों की अवस्था थी। मैंने आपको बताया कि हमारे साथ सत्तर साल का पंचम मानमोड़े भी था, प्रो वाइस चांसलर आज जो है संजय भाई दुधे जी यह भी थे।
जी। जी, जी। जी।
हम सारे लोग पीछे ड्रेनेज पाइप से नीचे उतरे, तीन मंजिल से।
<laughs>
जिंदगी में कभी नहीं उतरे होंगे, लेकिन उतरे और उतर करके पीछे कनक मंदिर था, जिस कनक मंदिर की आज पूरे देश में चर्चा हो रही है, जो सीता जी को दहेज में दिया गया मंदिर था।
कभी उतरे नहीं थे। जी। जी, जी। जी।
उस मंदिर के सामने हम लोग उतरे। उतरने के बाद वहाँ पर असम बटालियन थी। असम बटालियन के लोगों ने हमको उतरते हुए देखा, लेकिन उन्होंने बड़े शांति के साथ में हमको पानी पीने के लिए दिया, बिस्किट का एक एक पैकेट दिया और हमको कहा कि गलत जगह तुम लोग आ गए हो, यहाँ नहीं आना चाहिए था।
<laughs>
और उन्होंने निकलने का रास्ता बताया और वहाँ से हम लोग हमारे स्थान तक पहुँच गए। जब हम वापस आए तो वापस आने के बाद पता चला कि उसी चौराहे पर गोलीबारी में राम कोठारी और शरद कोठारी वो दोनों बंधु शहीद हो गए।
जी। जी।
यह भी पता चला कि जब पुलिस लाठीचार्ज कर रही थी तो वो एक कमरे के अंदर घुस गए थे। उस घर से बाहर निकाल करके दोनों भाइयों को गोली से मारा गया।
दो सगे भाई, जो परिवार के दो ही दीपक थे, वो दोनों का बलिदान प्रभु श्री रामचंद्र जी के मंदिर के आंदोलन में हुआ।
जी। जी।
रात के समय जब हम लोग शाम को वहाँ टहलने के लिए निकले तो उस चौराहे पर स्थिति ऐसी थी कि चाय बनाने की जो भट्टी होती है ठेले पर, आप कल्पना कीजिए कितनी छोटी होती होगी वो।
जी।
ड्रम के पुराने ज़माने में पेंट के ड्रम आया करते थे, उस छोटे से ड्रम में वो भट्टी बनी थी।
जी, जी। जी।
वो एक छोटी सी भट्टी में तेईस गोलियाँ लगी हुई थी। इस प्रकार से अंधाधुंध वहाँ गोलियाँ चली थी।
वाह!
दीवारें गोलियों के छेद से भरी पड़ी थी घरों की। इस अवस्था का वो दृश्य देख करके पूरा बर्बरता की सीमा नहीं थी, सीमा।
बर्बरता का जो न नज़ारा होगा।
वो सब देखने के बाद मन बड़ा आक्रोशित हो गया, लेकिन सरकार ने कर्फ्यू घोषित कर दिया।
स्वाभाविक।
हमें जैसे तैसे भाग करके अपने स्थान पर पहुंचना पड़ा। हम लोग वहां पहुंच गए अपने स्थान पर। पूरा गमगीन वातावरण अयोध्या का, पूरा गमगीन वातावरण।
स्वाभाविक है।
भोजन के सारे के सारे भोजन बन के तैयार है, लेकिन कोई खाने के लिए तैयार नहीं है।
खाने के लिए।
इसी बीच में दो ट्रक आए। ट्रक मिलिट्री के थे और मिलिट्री के ट्रक से कार सेवकों के लिए भोजन आया था। हमारे लिए बड़ा आश्चर्य का विषय था कि वही गोली चला रहे हैं, वही लाठी चला रहे हैं और वही खाना भेज रहे हैं, ऐसा कैसे?
वही लाठी वही खाना भेज
तो पता चला कि फैज़ाबाद में मिलिट्री कंटोनमेंट एरिया है, वहाँ जो मिलिट्री में काम करने वाले लोग हैं उनकी पत्नियों की संगठना है, उन्होंने सारे कारसेवकों के लिए पुलाव बना करके भेजा है।
जी। जी।
और वो दो ट्रक से पुलाव उतरा। जो खाना चाहते थे उन्होंने खाया, जिनका मन विषाद में था उन्होंने उनका सम्मान रखने के लिए पैकेट तो ले लिया, लेकिन भोजन नहीं किया।
नहीं।
सुबह करीब करीब ट्रक भर भोजन उठा करके ले जाना पड़ा, ऐसी अवस्था रही। सुबह हम लोग स्नान करने के लिए सरयू नदी में पहुंचे। मेरे साथ में नरेंद्र बाथो जी थे।
जी।
हम दोनों उत्तर प्रदेश के होने के कारण, वहाँ की भाषा से परिचित होने के कारण हम लोग सरयू तक पहुँच गए। वहाँ हमने स्नान किया। स्नान करके तय ऐसा किया कि भाई हमें अपने घर में फ़ोन कर देना चाहिए, कारण इस घटना के कारण घर वाले बड़े व्याकुल हो गए।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल। जी, जी, बिल्कुल चिंतित होंगे।
हम पैदल पैदल उसी कोतवाली चौक पर पहुंचे जहां गोलीबारी हुई थी। हमारी वेशभूषा यही थी कि स्नान करने के बाद एक लाल गमछा हमने कमर में लपेट लिया था और आपको बताया कि वहाँ के लोकल लगना चाहिए, इसलिए जो गीले कपड़े थे उसको एक को कंधे पर डाल लिया था, एक को सर पर लटका लिया था। उस अवस्था में हम लोग टेलीफोन एक्सचेंज पहुँचे। कर्फ्यू होने के कारण भीड़ नहीं थी।
जी।
आज जैसी फ़ोन की व्यवस्था नहीं थी, उस समय कॉल
लगाना पड़ता था। हाँ, रिक्वेस्ट देनी पड़ती थी।
लगाना पड़ता, रिक्वेस्ट देनी पड़ती थी। हमने लाइटनिंग कॉल लगाने के लिए कहा। लाइटनिंग कॉल लगा करके हमारी बात हो गई। बात होने के बाद मैंने मेरे घर पर बताया कि भाई हम जितने भी लोग nagpur से हैं सारे के सारे सुरक्षित है कर।
सब कुछ।
तब घर वालों ने जाकर के थोड़ी राहत की सांस ली।
राहत की साँस।
अब हमारा नेतृत्व तो nagpur से दिवाकर राव जी धाकरस कर रहे थे।
जी।
एक फ़ोन मैंने उनको भी लगाई।
जी।
अब आपको बताना इसलिए आवश्यक समझता हूँ कि जब मैं यहाँ से nagpur खबर आई कि हम लोग जेल से भाग गए हैं करके, मेरा स्वभाव बहुत उद्दंड था, इसलिए उनको लगा कि कहीं पुलिस के शस्त्र वस्त्र लेकर के ना भाग गए इसलिए मेरे जो कार्यकर्ता रोज घर आते थे माता जी से मिलने, परिवार से मिलने, सारे लोग कन्नी काटने लगे कि माँ को हम क्या बताएंगे कि दयाशंकर शस्त्र लेके भाग।
जी। जी। <laughs> जी, बिल्कुल, बिल्कुल। स्वाभाविक है आपकी ब- जो है चर्चा तो हुई होगी और आपके बारे में जानने की उत्सुकता भी जरूर रही होगी।
और जब हाँ जब धाकरस जी को ये खबर लगी, धाकरस जी की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने सब कार्यकर्ताओं के नाम पूछे, हमने नाम बताए और नाम बताने के बाद धाकरस जी प्रत्येक कार्यकर्ता के घर गए और उनको बताया कि आप निश्चिंत रहिए कि आपके परिवार के सब बच्चे सुरक्षित हैं करके।
जी।
इस दृष्टि से वहाँ वातावरण बना। एकाएक चार नवंबर को मीटिंग हुई और चार नवंबर के नवंबर की मीटिंग में आचार्य धर्मेंद्र जी का भाषण हुआ और आचार्य धर्मेंद्र जी ने अपने भाषण में पूछा कि राम जन्मभूमि के लिए कौन मरना चाहता है, हाथ ऊपर करो।
जी।
हजारों की संख्या में लोग बैठे थे, सबने हाथ ऊपर कर दिया। जब सबने हाथ ऊपर कर दिया तो आचार्य धर्मेंद्र जी ने दूसरा प्रश्न किया कि राम मंदिर बनाने के लिए कौन जिंदा रहना चाहता है, वो हाथ ऊपर करो।
<laughs>
फिर सबने हाथ ऊपर कर दिया। हमारे ध्यान में आया कि अपना गेम हो गया है। आचार्य धर्मेंद्र जी अब मंदिर बनाने के लिए जिंदा रहने की बात करेंगे।
जी।
उन्होंने वही किया।
जी।
मैंने मेरे साथियों से कहा कि अब भाषण समाप्त होने वाला है। भाषण समाप्त हुआ। उन्होंने कहा कि कल मंदिर के दरवाजे खुलेंगे, हम सबको रामलला के दर्शन करना है, मंदिर बनाने के लिए जिंदा रहना है और वापस आना है।
जी।
अब चार तारीख की शाम को ये सभा होने के बाद हम लोग टहलते टहलते वहाँ एक तुलसीदास जी के नाम से बगीचा है, वहाँ पहुँच गए।
जी।
पूरे मिलिट्री वाले वहाँ बैठे हुए थे, पूरे मिलिट्री वाले। एक मिलिट्री वाले ने पूछा कि भाई कहाँ से आए हो? हमने कहा कि महाराष्ट्र से आए हैं। पूछा आपका भोजन हुआ है? हमने कहा भोजन तो नहीं हुआ है करके। तो उसने, आप गकरिया और चोखा खाएंगे? अब गकरिया यानी हम जिसको आजकल लिट्टी कहते हैं ना, लिट्टी, उसी प्रकार
हाँ, हाँ, लिट्टी चोखा वो बहुत अ, प- प्रचलित डिश है।
फेमस प्रचलित डिश है वहाँ की। तो वहाँ सारे पुलिस वालों ने वहीं अंगार जला के गोबरी में वो बनाया हुआ था। हमारे महाराष्ट्र में पानगे बोलते हैं उसको।
जी, जी, जी।
फिर हम लोगों ने वहाँ खाया, बढ़िया वहाँ का बैगन, वहाँ का सरसों का तेल और पुलिस वालों के हाथ से पका हुआ हमने खाया। जिनकी लाठी खाई थी उनका हमने खाना भी खाया,
जी, जिनकी लाठी गोलियां आप पर बरसी थी, उनके हाथों से आपको एक अच्छा भोजन भी प्राप्त हुआ।
उनके हाथ से खाना खाया। फिर भोजन करने के बाद हम लोग वहाँ से वापस अपने स्थान पे आए। पाँच तारीख की सुबह नौ बजे दर्शन की शुरुआत हुई। हमने दर्शन किया। दर्शन करने के बाद वापस निकलने का मार्ग वहीं कनक मंदिर के पास था।
जी।
तो हम उन असम बटालियन के अधिकारियों को धन्यवाद बोलने गए जिन्होंने दो तारीख को हमारी मदद की थी करके।
जी।
वहीं पर रेडियो चालू था और रेडियो में खबर आई कि भाई nagpur शहर में बम के कारखाने में विस्फोट हो गया है।
जी।
यह पाँच नवंबर की बात थी।
जी।
अब यह खबर आने के बाद में बड़े मुश्किल से nagpur घर में बात हो सकी।
जी।
बात होने के बाद पता चला मेरे घर में उस समय रिनोवेशन का काम चालू था तो पेंटिंग चालू थी।
जी।
मेरे घर में रेफ्रिजरेशन का भी काम होता था। मेरे यहाँ रेफ्रिजरेशन की पेंटिंग जो करता था वो मोमिनपुरा का ही एक व्यक्ति था।
जी। हम्म हम्म। जी।
और यह जो हादसा हुआ, यह हादसा लश्करी बाग में हुआ। जो मेरे यहाँ पेंटिंग कर रहा था उसका छोटा भाई बम बनाते हुए बम ब्लास्ट हो गया और उसका परिवार उद्ध्वस्त हो गया।
जी। ओ।
जब यह जानकारी मिली कि जो मेरे यहाँ पेंटिंग कर रहा है उसी का भाई बम बनाते हुए पकड़ा गया है करके, खत्म हो गया है करके, तो हमने निर्णय लिया कि तुरंत nagpur आना चाहिए।
हम्म।
पाँच तारीख को ट्रेन में बैठ करके प्रयागराज होते हुए हम लोग nagpur की तरफ आ गए।
फिर आपका।
इस दृष्टि से ये संपूर्ण दृष्टांत, यह तो आप कल्पना कीजिए कि मैं इतने वर्षों के बाद बता रहा हूँ, इसलिए रास्ते की अनेक बातें मैं आपको नहीं बता सका, लेकिन आप कल्पना कीजिए कि वह जो आनंद था, जो सोलास वातावरण था, इसमें एक महिला nagpur की बोरकर परिवार की थी, अतुल बोरकर की माता जी, वो बुजुर्ग महिला भी हमारे साथ पैदल गए, वो अतुल बोरकर, उसका छोटा भाई और माँ, ये तीनों लोग हमारे साथ पैदल गए।
जी। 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 क्या
इस दृष्टि से पूरा प्रयाण हुआ। लेकिन वह जो चौदह लोग हम लोग सब साथ में गए थे, जब हम लोग nagpur आए तो nagpur आने के बाद जब कथा कथन का कार्यक्रम हुआ संघ के मोहिते मोहिते संघ स्थान पर, मैं जब ये सारे प्रसंग को बता रहा था तो आप कल्पना कीजिए कि इस परिस्थिति से लौटने के बाद जब मैं आया होगा तो मेरे क्या भाव रहे होंगे, कैसी भावना रही।
जी। अपने अनुभव को अनुभव को शेयर करने का जो कार्यक्रम। जी। बिल्कुल, वो भाव जो अभी आपने दया भैया हमारे सामने व्यक्त किए, उस भाव को हम महसूस कर रहे हैं और मैं समझता हूँ कि जितने भी दर्शक इस कहानी को, इस कथा को, इस सत्य घटना को, आपकी इस जो जर्नी आपकी रही उसको जब सुनेंगे तो कितना अभिभूत हो जाएंगे। ये अपने आप में बहुत बड़ी जर्नी जो राम लला के मंदिर निर्माण के लिए उस वक्त शुरू हुई थी और जो आज 2024 में जो है एक सपना जो है बहुत साकार होने जा रहा है। कुछ इसी तरह से जो आपने रचना की थी, एक शुद्ध नीति के तहत जो है कार सेवा की थी, आज भी एक एकदम डिसिप्लिन तरीके से जो है रामलला मंदिर का निर्माण होने जा रहा है और उसमें रामलला की स्थापना होने जा रही है। उस परिप्रेक्ष्य में आप क्या संदेश देना चाहेंगे दर्शकों को?
अयोध्या जी से nagpur शहर में पवित्र अक्षतों के कलश आए थे।
जी।
वो अक्षतों को कलश को मंदिर स्थान तक पहुंचाना था और मंदिर स्थान तक विश्व हिंदू परिषद या आरएसएस को नहीं पहुंचाना था।
जी।
उस मंदिर समिति को जिम्मेदारी थी कि ये कलश आप अपने मंदिर तक लेके जाओ। लोग शोभा यात्रा निकाल करके कलश लेकर के अपने अपने घर में गए। पूरे nagpur शहर में, पूरे देश में आपने वातावरण देखा कि एक अलग अद्भुत वातावरण है। घर, हर घर के सामने कलश की पूजा होते हुए कलश घर तक पहुंचा। और एक तारीख से पंद्रह तारीख तक उस पवित्र कलश में जो अक्षत है, ये अक्षत लेकर के हर घर में अयोध्या का निमंत्रण देने जाने की बात है।
जी। बिल्कुल, जो हमारी हिंदू संस्कृति का एक बेहद अहम हिस्सा है।
हाँ, हिंदू संस्कृति। पुराने ज़माने में पत्रिका के साथ भी हम पीले चावल देते थे कि आपको आना है करके।
बिल्कुल, बिल्कुल, आज भी दिए जाते हैं।
हाँ, उसी दृष्टि से पीले अक्षत देकर निमंत्रण देना।
जी, जी।
ये निमंत्रण देने का भाव यही है कि अयोध्या से आया हुआ ये अक्षत हम आपको दे रहे हैं।
हम आपको निमंत्रण दे रहे हैं कि आपको अयोध्या आना है।
जी।
रामलला अपने जगह पर बैठ रहे हैं, इसलिए रामलला के दर्शन करने आपको अयोध्या आना है। अब पता नहीं ईश्वर आपको कब अयोध्या बुलाए, इसलिए 22 तारीख को तो सब अयोध्या नहीं आ सकते। प्रधानमंत्री जी ने भी मना किया है कि 22 तारीख को मत आइए।
जी, जी, जी। लेकिन जो जहाँ है वहाँ से आज आज जो हमारा सोशल मीडिया उसके माध्यम से हम अयोध्या बिल्कुल पहुँच सकते हैं।
इसलिए एक बड़ा सुंदर बड़ा सुंदर बड़ा सुंदर विश्लेषण प्रधानमंत्री जी ने किया कि 14 तारीख को मकर संक्रांति आती है, उस दिन आप जिस परिसर में रहते हैं वहाँ के मंदिर का स्वच्छता अभियान कीजिए, उस मंदिर की साफ सफाई कीजिए।
जी। जी। बिल्कुल।
और 22 तारीख को उसी मंदिर को मेरा मंदिर मेरी अयोध्या इस संकल्पना के साथ में उस मंदिर में जमा होइए, वहाँ एक बड़ा स्क्रीन लगाइए, वहाँ पर आकर के आपके पड़ोस के सारे लोग उस मंदिर में एकत्रित होकर के सामूहिक रूप से अयोध्या के कार्यक्रम का दर्शन लाभ लें।
बिल्कुल।
और जिस समय अयोध्या में ठाकुर जी की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा होने के बाद पहली आरती होगी, तो अयोध्या की आरती के साथ साथ nagpur शहर में भी, केवल nagpur नहीं पूरे देश में एक साथ एक समय सारे मंदिरों में शंख बज रहा है, घंटी बज रही है, आरती हो रही है, इस प्रकार का वातावरण बने और एक पवित्र वातावरण की निर्मित संपूर्ण भारतवर्ष में हो सके, इस प्रकार का नियोजन किया है।
पूरे देश में।
nagpur शहर में भी सभी लोगों ने अपने अपने स्तर पर इस नियोजन को करने का निर्णय लिया है।
जी।
जिन जिन बस्तियों के जिस जिस मंदिरों में इस प्रकार की व्यवस्था होनी चाहिए सबको सूचना दी गई है। अक्षत वितरण के साथ साथ नागरिकों को भी सूचना दी गई है। और एक निवेदन और किया गया है कि यह जो अक्षत आपको दे रहे हैं इसे संजो करके रखें, या तो अपनी पूजा के स्थान में रखें या जहाँ आपका धन रहता है वहाँ सुरक्षित रखें।
जी। जी।
और जब भी आप अयोध्या जाएं तो ये अक्षत राम जी के चरण में समर्पित करेंगे।
क्या बात है।
इस भावना के साथ में यह कार्यक्रम शुरू है। 22 तारीख को दोपहर में तो आरती हो जाएगी, लेकिन शाम के समय राम जी जब अयोध्या आए थे तो दिवाली मनाई गई थी।
जी। जी।
दिवाली हाँ दीपोत्सव का वातावरण था, इसलिए पूरे भारतवर्ष में, पूरे भारतवर्ष में हर व्यक्ति ने अपने घर के सामने रंगोली डालना चाहिए, अपने घर के सामने दीपक जलाने चाहिए।
जी। जी।
और जिस मंदिर में हमने दोपहर के समय में सारा का सारा दृश्य दिखाया, आरती की है, एक दीपक लेकर के हमें उस मंदिर में भी जाना है कि रोशन केवल हमारा घर ना हो, हमारे पड़ोस का मंदिर भी होना चाहिए, सारा परिसर रोशन होना चाहिए।
जी। मंदिर भी हो। जी, और सारा परिसर ही क्यों ना थोड़ा दीपों से प्रज्वलित हो।
इस दृष्टि से पूरा नियोजन किया गया है। nagpur शहर में अन्य मंदिरों ने अलग अलग दृष्टि से दीपोत्सव मनाने का निर्णय लिया है। और इस विषय को लेकर के 15 तारीख से लेकर के 22 तारीख तक अलग अलग कार्यक्रम भी बहुत दृष्टि से लेने के निर्णय अन्य अन्य लोगों ने लिया है।
जी, जी।
पूरे भारतवर्ष में अपनी अपनी संकल्पना के अनुरूप, कारण सबके अपने अपने राम हैं।
जी।
सबरी का राम अलग था तो अहिल्या का राम अलग था, सीता का राम, सीता का राम अलग था, सबका दृष्टि सब भाव एक ही।
जी, सबका राम की तरफ, राम जी की तरफ देखने का सबका दृष्टिकोण अलग है, लेकिन भाव एक ही है।
तो उस दृष्टि से अपनी अपनी संकल्पना से उस कार्यक्रम को करे, इस प्रकार का नियोजन।
जी बिल्कुल, आपने सही बात कही। भक्ति की कोई भाषा नहीं होती, भक्ति का कोई धर्म नहीं होता, भक्ति सिर्फ मन से होती है और उसी अभिभूत भाव से हमें आने वाले 22 जनवरी 2024 को श्री रामलला का स्वागत करना है, पूरे भारतवर्ष को दिवाली से सजाना है। मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ दयाशंकर तिवारी जी का। इन्होंने बहुत ही खूबसूरत शब्दों में अपनी जो यात्रा है, उस यात्रा का जो वर्णन किया है वो दिल को झकझोर करने वाला है। हम इसे जरूर सुने, हम इसको अपने तरफ संजोए रखें और आने वाले 22 तारीख हम एक उत्सव जरूर मनाएं। बहुत बहुत धन्यवाद दया भैया आपका।
जय श्री राम।